राजपूतों की शान, राजस्थान जो आपको जल्द ही एक्सप्लॉट करनी चाहिए खम्मा घणी तो अब जब हम राजस्थान चल ही रहे हैं तो सुचा क्यों ना आपका स्वागत राजस्थानी तरीके से किया जाए शुरुवात करते हैं इंडिया की पिंक सिटी यानी जैपूर से जो मोस्ट इंस्ट्रग्रामबल सिटी भी मानी जाती है दिल्ली से लगभग 4-5 घंटे दूर जैपूर लोग अकसर जाते हैं और जाएंगे भी क्यों नहीं आखिर यहाँ एक्सप्लॉट करने के लिए इतना कुछ है कि आप ठक जाएंगे लेकिन जगा खतम होना मुश्किल है जिसमें स्टार्ट कीजिए चौकी धानी पर हाटी राजस्थानी खाना खाने से और इसी के साथ साथ एक्सप्लॉट कर ये 300 साल पुराना गौजियस हवा महल सिटी पैलेस, आमेर फोर्ट, नहारगर फोर्ट, अलबर्ट हॉल मुजियम, बाकु और जोहरी बाजार, बाकु और जोहरी बाजार, और जाहिर से बात है कि यहां की में अट्रक्शन है इन बीटिफुल लेक्स दिस पिचुरिस्क लोकेशन अट फुटहिल्स अरावली माउंटेंस इस होम तो वेरियस पैलेसे, फोर्ट, और समागनिफिसिन इन पॉपिलर टेंपर्ट, ये सिटी अपनी वार्म हॉस्पिटालिटी के लिए भी काफी जानी जाती है और जब आप यहां हो तो सिटी पैल इंडिया जैसल मेर्ड, जो टूरिस्ट और ट्रावलर्स की मोस्ट लव्ट सिटी है, यहां का सबसे बड़ा हाइलाइट है थार डेजर्ट, वेर पीपल गो आउट फोर डेजर्ट सफारी और कैमल सफारी इन वास संद दूस अप देजर्ट, और हां इस सिटी को गोल्दन स जैसल मेर्ड फेमस है अपने एशिंट आर्किटेक्ट्चर, फोर्ट, आर्ट और क्राफ्ट, लोकल कुजीन और राजस्थानिक कप्रो और सूविनिर्स की शॉपिंग के लिए, विल यू आ हेर यू मस्ट विजिट जैसल मेर्ड फोर्ट, पत्वो की हवेली, बड़ा बार थार हेरिटेज म्यूजियम, सैम सैंड लून्स और गड़ी सरलिंग, अब बात करते हैं अबाट दे सेकंड लाजस्थान जोदपूर, जिसे ब्लू सिटी भी कहा जाता है, यहां आपको मोस्टली सारी बिल्डिंग्स ब्लू कलर में रंगी दिखेंगी, फिल विट फोर्ट में रंजाटेंगा अगर आपने जोदू का लाजस्थान का प्रिप अधूरा है अगर आपने जोद्पूर का लाजस्थान का अघ्रांगर फोर्ट नहीं देखा, जहां चेप्वर पूरी जोदपूर सिटी का यू दिखता है, और जब आप यहां कुछ लोगों गाते और बजाते देखेंगे ना तो आपको और भी मजाएगा. And when you are in Jodhpur, you must also visit Umetbhavan Palace, Jasvan Thadda, Mandor Garden and Kailana Lake. जब हम दिकाने की बात करते हैं, तो ये सिटी अपने mesmerizing force के साथ साथ अपने खाने, specially sweets and snacks के लिए भी काफी famous है. It's literally a heaven for foodies with sweet tooth. और बिकानेर का घेवर, केसर कुल्फी, बिकानेरी भुजिया और राज का चोडी खाय बिना आप नहीं जा सकते. With this, desert safaris are also very popular in Bikानेर. And you can ride a camel into the desert to explore the local culture and landscape here. Some must-visit places of Bikानेर are Junagarh Fort, Lalgarh Palace, National Research Centre on Camel, Karani Mata Rad Temple and Bhandasar Jain Temple. Next one is Chittaurgarh. जिसका नाम सुनते ही सबसे पहली चीज़ जो आपको याद आ रही होगी वो होगी फिल्म पदमावर. इस फिल्म में राजपूतों की शान, यानि Chittaurgarh Fort और उसकी कहानी को बहुत अच्छे से दिखाया गया है. और स्पेशली ये गाना जिसको सुनकर हम सबका मन करता है इस पोर्ट में जाने का. चittaurgarh is a very impressive and historic attraction of Rajasthan which is a birthplace of many great warriors. और जब आप यहाँ जाएं तो यू शुद डेफिनेटली एक्स्वार्ट इस प्लेस जो आप कभी भूल नहीं पाएंगे. जैसे रानी पदमीनी पैलस, मीरा टेंपल, कालिका माता टेंपल and of course Chittaur 4. अब बात करते हैं the holy city of Rajasthan पुषकर की which is said to be the home of Brahma. वैसे तो आप साल में कभी भी पुषकर जा सकते हैं लेकिन best time होता है October-November में when पुषकर camera fair hits the town. उस time यहाँ का atmosphere और शोर्गुल देखने लायक होता है and therefore it's the best opportunity to witness an old traditional Indian festival. पुषकर में और भी कई मंदिर, घाट और ऐसी जगाएं हैं जो आपको miss नहीं करनी चाहिए. जैसे ब्रह्मा Temple, सावित्री माता Temple, महादेव Temple, मन महल, किशंगर, पुषकर मार्केट और पुषकर से थोड़ी दूर अजमेर की famous और काफी मानी हुई अजमेर शारिफ दर्का. Now, let's talk about the small and rustic town of Rajasthan called Boondi, जो famous है अपने step wells, palaces, forts और water tanks के लिए. यहां का classic architecture और ancient art will leave you amazed. Jodhpur की तरह, Boondi में भी आपको सारी buildings blue color में paint हुई दिखेंगी. और जब आप यहां जाएं, you should definitely see the extraordinary Boondi Palace and also the famous step wells, जो 15th century से भी जादा पुराने हैं. And some other top attractions of Boondi are Rani Ji Ki Bauri, Moti Mahal, Jait Sagar Lake, Chitrashala and also don't forget to set off on a wildlife safari at Ramgarh Vishthari Sanctuary. Abbari है Rajasthan के only hill station, Mount Abubuki. Yes, it's in the desert state of Rajasthan which is situated in Aravali mountains. जब forts, palaces, mandir, markets और desert safari लेने के बाद आपका मन करे कि थोड़ी थंडी और lush green जगा पर जाकर आराम किया जाए, then Mount Abubu comes to the rescue. This hill station offers exceptional views of the surrounding area. और जब आप यहां हो तो नक्की लेक जरूर जायेगा, where you can even rent an affordable paddle boat to get on the water and admire the view around. इसी के साथ इस hill station पर आपको और भी कई खुबसूरत जगाएं दिखेंगी, जैसे Sunset Point, Dilwara Jain Temple, Toad Rock, Mount Abubu Wildlife Sanctuary और गुरुषिक्र. The last one yet the important one is Savai Madhupur, जो जाना जाता है अपनी wildlife sanctuary and also for a wide range of flora and fauna. यह जगा पॉफिक है history buffs, wildlife enthusiasts and nature lovers के लिए. When you are here, you must go to Ranthambur National Park, which is one of the best places in India to spot a tiger live in the wild. यह बहत ही famous tourist spot है जो बुक्त रहता है from October till June every year. Apart from this, you must go to Chaut Mata Temple, Ranthambur Fort, Surwal Lake, Chamatkar Temple and Kachira Valley. Well these are the top 10 cities which you must explore on your next trip to the incredible state of Rajasthan. और आप तो आप भी मान गए होंगे. यह राजिस्थान definitely has so much to become your favorite travel destination. जहां आपके और हमारे जैसे travelers के लिए थेर सारी जगाएं हैं to explore. With this, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज लाइक and share it with everyone. And stay tuned to Curly Tears. This is Sunakshi Kara, signing off. कर जब अबाएंगist. पारो नजो आपके पसेपलिका आपके नजेग内शेब्स. झाल